नमस्कार दोस्तों, Kanchan's World Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही यूनिक डिश आपको बताने जा रही हूँ। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ comment कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
ठंड में गर्मा गर्म aloo ke parathe बन जाएँ तो मज़ा ही आ जाता है। आज बच्चों की फरमाइश पे मैंने बनाया है aloo ke parathe गर्मा गर्म। तो चलिए इसकी रेसिपी आपको आपके साथ भी मैं सोचा, मैंने सोचा शेयर करती हूँ। और बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही कम मसालों में मैंने ये aloo ke parathe बनाए हैं। तो जो बच्चे बाहर रहते हैं, हॉस्टल में रह के पढ़ाई करते हैं, बिना झंझट के ये बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने आलू उबाल ली है और उन्हें हम छील कर रेडी कर लेंगे। इधर काट लिया है धनिया, हरी मिर्च, इतना ही मैं डालूँगी, ज़्यादा नहीं मसाले डालती हूँ। अब इन्हें हम आलू को पहले ठंडा कर लेंगे, थोड़ा सा इनको मैश करके ठंडा कर लेंगे। अभी गर्म है आलू, जब तक ठंडा ना कर लें इसमें नमक बिल्कुल नहीं मिलाना है। तो पहले मैं इन्हें ठंडा करूँगी और ठंडा होने के बाद ही धनिया और मिर्ची सब मिलाना है, क्योंकि अगर आप गरम गरम में धनिया और मिर्ची मिला देंगे ना तो ये पीला हो जाता है, कलर इसका चेंज हो जाता है मिर्ची और धनिया का, तो देखने में नहीं अच्छा लगता है। खाने में तो वही स्वाद आएगा, लेकिन देखने में भी अच्छा हो तो खाने खाने का मन ज़्यादा करता है। तो इसीलिए गर्मा गर्म हम आलू में धनिया और मिर्च कुछ भी नहीं मिलाएंगे मसाले, तो इसे पहले हम ठंडा कर लेंगे। तो हमने ये आलू ठंडी कर लिया था और इसमें हमने मिला दिया है मिर्ची और धनिया बहुत अच्छे से। अब इसमें थोड़े से बेसिक मसाले मिलाऊंगी, ज़्यादा कुछ मिलाना ही नहीं है इसमें, केवल अब नमक मिलाना बाकी है। तो पहले मैं इसे ठंडा अच्छे से ठंडा करूँगी तब नमक मिलाऊंगी। इसमें हम मिलाएंगे अब स्वादानुसार नमक। तो देखिए नमक मैंने मिलाया है और लाल मिर्च पाउडर, इसके बाद थोड़ी सी हींग मिलाऊंगी बस। इसके अलावा कोई भी गरम मसाला, धनिया, ये कुछ भी मैं नहीं मिलाती हूँ। और इसे अच्छे से हम बढ़िया बारीक कर लेंगे, गुलथियाँ ना रह जाएं तो ज़्यादा बेस्ट होगा। तो इसे हम अच्छे से इसका भुर्ता बना लेंगे। थोड़ा नमक मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और डाला है। अगर आप चाहें तो इसमें खटाई पीसी डाल सकते हैं, अगर आपको पसंद है खट्टा तो, मैं नहीं डालती हूँ, इससे मैंने नहीं दिखाया है आपको। इसके बीच में हम ये गड्ढे गड्ढे बना देंगे उंगली से, ताकि जो हल्का सा गर्माहटा रह गया है वो ख़त्म हो जाए। आटा सान के मैंने पहले ही रख लिया था, आटा मैं सबसे पहले सान के रख लेती हूँ ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो इसकी हम लोई बना लेंगे। ज़्यादा मैं छोटे पराठे नहीं बनाती हूँ, हमेशा मैं बड़े-बड़े पराठे ही बनाती हूँ। और बस एक लोई लेंगे, उसे गोल गोल करके और उसमें हम भर देंगे ढेर सारी आलू।
इतना मज़ा आता है ठंड में पराठे आलू के खाने का कि मज़ा ही आ जाता है। तो ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए, अच्छा लगे तो comment ज़रूर कीजिए। बस इसका हम चारों तरफ़ से इसे पैक कर देंगे। कोई बिना ताम झाम के गरम मसाला ये वो कुछ भी डाले बगैर आप आलू के पराठे बनाएँगे, उतने ही उससे ज़्यादा ही स्वादिष्ट मुझे ये लगते हैं। ज़्यादा आप मसाला वसाला मिला दीजिए तो उतना स्वाद मज़ा नहीं आता है फिर खाने में। हरी धनिया और मिर्ची ये मज़े से पड़ी होनी चाहिए बस। तो इसे थपथपा के थोड़ी लोई को हम बड़ा कर लेंगे ताकि इतनी इसकी जो अंदर एयर हो वो हट जाए और ये फूटे ना। इस तरह बनाएँगे, कभी भी फटेंगे नहीं आपके आलू भरे पराठे। बस इसे हम और इसका आटा जब भी गूँथे ना तो थोड़ा मतलब मुलायम होना चाहिए। ज़्यादा टाइट पराठे का आटा सानेंगे ना तो फिर ये पराठे बन नहीं पाएँगे अच्छे से। हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, बिल्कुल ही प्रेशर लगाए बगैर इसे हल्के हल्के हाथों से हम बेलेंगे और बस इसे हम अगर थोड़ा चारों तरफ़ से हम इसे गोल कर लेंगे। और तवा मैंने पहले ही चढ़ा दिया था तो बस इसे हम हल्का सा तेल लगाएँगे। इससे पहले तेल लगा देंगे, उसके बाद हम पराठा इसमें डालेंगे। तो देखिए तेल लगा दिया है, तवा बिल्कुल गर्म है। अब इसमें हम डाल देंगे पराठा और बस थोड़ा सा जब इधर से इसका कलर चेंज हो जाए तो इसे हम पलट देंगे। और दूसरी तरफ़ सेकने के बाद फिर हम इसमें दोनों तरफ़ तेल लगा के इसे सेकेंगे। अभी थोड़ा कम हुआ था इसलिए मैंने नहीं इसे पलटा है। तो जब इसका इधर कलर एक तरफ़ जब कलर आप देखेंगे चेंज होने लगेगा, उसके बाद ही आप इसे पलटिएगा वरना पराठा टूट जाएगा। तो देखिए कलर देख रहे हैं आप, चेंज हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसे पलट देंगे दूसरी तरफ़। ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन ब्राउन रेडी हुआ है ये। अब हम इसमें लगाएँगे तेल। थोड़े गमलों को मैं सही करने लगी कि अच्छे से आ जाए, वीडियो मेरी अच्छी दिखे, इसलिए मैं थोड़ा उसे भी सेट करने में लगी हुई हूँ। तो इसमें लगा देंगे तेल और रिफाइंड ऑयल में लगा रही हूँ, वो भी सफोला का। आपको जो पसंद हो आप वो लगाइए और सरसों का तेल आज मैंने नहीं लगाया है इसमें, तो आप अगर चाहें तो आप सरसों के तेल से भी बना सकते हैं। दोनों तरफ़ हम ये लगा देंगे रिफाइंड और खूब अच्छे से इसे हम धीमी धीमी आंच पे सेकेंगे। ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करेंगे ताकि ये गोल्डन ब्राउन हो और बढ़िया क्रिस्पी करारे बन सकें। तो हम धीमी आंच पे इसे पकाएँगे। अगर ज़्यादा तेज़ आंच कर देंगे तो ये ऊपर से तो पक जाएँगे लेकिन बहुत जल्दी ये सॉफ्ट हो जाएँगे। आप धीमी धीमी आंच पे इसे पकाएँगे तो अगर आप आधा घंटा रख के भी खाएँगे तो ये क्रिस्पी बनेंगे रहेंगे। और एक बात और, पराठे जब भी आलू के बनाइए तो अलग अलग रखिए थोड़ा सा, एक के ऊपर एक रखेंगे तो ये सौगी हो जाते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। तो इससे पराठे आप जब भी बनाएं थाली एक ले लें बड़ी और उसमें अलग अलग सेट करें इसे।
थोड़ी थोड़ा गैप करके। तो ये पराठा मेरा बनने वाला है। तो इसे उलट पलट करके सेकने से जब तक कि धीरे धीरे आँच पर सेक रहा है, इधर हम चटनी बना लेंगे आंवले की। आंवले की चटनी भी मस्त बनेगी। तो आंवला दो ले लेंगे और उसे हम काट लेंगे। आजकल बाज़ार में बहुत मार्केट में आंवले आ रहे हैं, तो आंवला ले लीजिए जो भी पार्ट इसका ख़राब हो हटा देंगे। छोटे छोटे बारीक टुकड़े हम इसके कर लेंगे और बहुत जल्दी आसानी से हो जाता है। उबालना वगैरह कुछ इसको उबालना उबालना नहीं है, बिल्कुल कच्चा ही ये करना है। तो इसके छोटे छोटे पीस हम काट लेंगे और बहुत ही आराम से काटेंगे। अगर आप बच्चे हैं, बाहर रह के पढ़ाई करते हैं तो कुछ भी जल्दबाजी नहीं करेंगे, आराम आराम से सारा काम हम करेंगे ताकि हाथ वगैरह कटे नहीं मेरा। तो ऐसा काम कीजिएगा, क्योंकि हम लोगों को तो प्रैक्टिस होती है खाना बनाने की और आप लोग जो है इतनी जल्द प्रैक्टिस नहीं होती है तो थोड़ा दिक्कत होती है ये सब करने में। तो इसलिए आराम आराम सारा काम करना है। उसके बाद हम इन सब चीज़ों को एक मिक्सी जार में रख देंगे, डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो से तीन हरी मिर्ची। दो से तीन हरी मिर्ची ले लेंगे। आजकल पता है हरी मिर्ची इतनी तीखी आती है कि बता नहीं सकती। दो मिर्ची या तीन मिर्ची ही काफ़ी होती है, हम लोग तो बहुत तीखा खाते हैं। तो हरी मिर्ची का ही प्रयोग ज़्यादा करती हूँ मैं, लाल मिर्च नहीं इतना डालती हूँ इसमें। तो इसमें हरी मिर्च हम डालेंगे दो से तीन, बारीक बारीक काट के ऊपर का इसका जो इसकी कैप होती है उसको निकाल के हम इसमें काट देंगे। उसके बाद डालेंगे हम इसमें ढेर सारी हरी धनिया पत्ती और इसके बाद डालेंगे नमक और बस चटनी हमारी देखिए कितनी ढेर सारी धनिया पत्ती मैंने डाली है, आप देख सकते हैं। बहुत बढ़िया चटनी पीसकर रेडी होगी, यकीन मानिए। ये आंवले की चटनी एक तो फ़ायदेमंद बहुत होती है आँखों के लिए और शरीर के लिए। नमक डाल देंगे स्वादानुसार और मज़ा बहुत आ जाता है इसे खा के। देख के ही मुँह में पानी आ रहा है इसे कि जल्दी फटाफट ये तैयार हो और हम लोग पराठे सब बैठ के खाएँ साथ में। बस इसे हम पीस लेंगे बारीक और हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो गर्मा गर्म पराठों के साथ आंवले की चटनी बनाकर बच्चों को दीजिए, आप भी खाइए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और यूँ ही हमारी वीडियो को देखते रहिए, comment करते रहिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। देखिए कितनी अच्छी चटनी बनकर तैयार हुई है। तो सबसे पहले मैं अपनी खाना जब भी बनाती हूँ छोटी बेटी को ही देती हूँ, क्योंकि वो सबसे छोटी है और सबसे पहले उसे हर चीज़ देती हूँ मैं। तो पराठा बिल्कुल मेरा रेडी हो चुका है। अब उसे बुलाने की देर है, वो तो इंतज़ार ही कर रही है, फटाफट आएगी। और देखिएगा पराठे उसे बेहद बेहद पसंद हैं आलू के। अक्सर वो अपने टिफ़िन में भी पराठे कहती है बना कर देने के लिए। तो ये थाली उसकी लग चुकी है और देखिए पराठा रखे हैं, चटनी और चाय के बिना तो वो पराठा खाती ही नहीं है, तो उसके लिए चाय बन चुकी है। तो ये देखिए पूरी प्लेट उसकी रेडी है और वो देखिए दौड़ कर लेने आ गई है। आप देख सकते हैं
My God smell बहुत अच्छी लग रही है। ये तो मम्मी ने फोर्स किया है कि वीडियो बना लो वरना मैं भाग के खाने लगी।
कि वो कह रही है कि मुझे बिल्कुल भी वीडियो बनाने का मन नहीं है, फटाफट खाने जा रही हूँ।
और मैं जा रही हूँ।
तो ये देख सकते हैं।
बहुत टेस्टी है।